Friends, good morning all of you. I am Sunil Sharma, your English teacher. Your heartily welcome दोस्तों इन विवेकानंद ऑनलाइन क्लासेज। आप सबका फ्रेंड्स विवेकानंद के ऑनलाइन क्लास में हार्दिक अभिनंदन है। दोस्तों राइटिंग स्किल्स पे अपन अभी काम कर रहे हैं। आज आपकी जो स्क्रीन पे एक बेशकीमती स्टोरी है, ये दो तरीके से एग्जाम में पुटअप की जाती है। fox and the crow, लोमड़ी और कौवा के नाम से भी, या एक कनिंग fox के नाम से भी। एक चालाक लोमड़ी आ जाए तो भी यही स्टोरी आपको मेंशन करनी पड़ेगी। ये स्टोरी थोड़ी सी बड़ी है इसलिए मैंने इसको सिंगल डाली है। बाकी अदरवाइज जब धीरे धीरे अपन दो दो स्टोरियों पे एक साथ काम करेंगे ताकि आपकी मोस्ट मोस्ट जो आठ दस स्टोरियाँ हैं वो कंप्लीट हों। इससे पहले मैंने आपको थ्रस्टी crow और ग्रीडी डॉग की भी कंप्लीट कराई है। मेजर क्वेश्चन है, बड़े नंबर की, अधिक नंबर की स्टोरी आपसे पुटअप की जाती है। इसमें देखें आप ध्यान से सुने हिंदी अनुवाद। Once there was a fox, एक बार एक लोमड़ी थी। It was very hungry, वह बहुत भूखी थी। पास्ट में लिखी जाती है स्टोरियाँ, तो देखो सारे सेंटेंस आपके इसमें पास्ट में ही है। It went, it भी यूज कर सकते हो जानवरों के लिए, पक्षियों के लिए, और ही वैसे सी भी आ सकता है क्योंकि सजीव है। She went here, it went here and there, वो इधर उधर गई इन सर्च ऑफ फूड, भोजन की तलाश में। At last it saw a crow in a tree, अंततः गत्वा उसने एक पेड़ पर एक कौवे को देखा। Crow मीन्स कौवा। The crow had a piece of bread in his beak. कौवे की जैसे आप सब जानते हो, you know friends also, कि मुंह नहीं होता है, he has beak, वो चोंच रखता है। तो वो अपनी चोंच में एक रोटी का टुकड़ा, पीस ऑफ ब्रेड यानी रोटी का टुकड़ा रख रखा था। उसे देखते ही लोमड़ी समझ गई भी मुझे इसे लेना है। <clears throat> The fox was very cunning, वो बहुत चतुर थी। It thought of a plan, इसलिए उसने उसके लिए एक उपाय सोचा कि कैसे मैं इसे ले आऊँ। It went under the tree, वो वृक्ष के नीचे गई। It praised the crow, उसने मूर्ख कौवे की प्रशंसा चालू कर दी। It said, वो बोली, you are a beautiful bird, उसे कहती है कि तुम बहुत सुंदर पक्षी हो। अगर कौवा सुंदर है तो फिर कुरूप कौन है दोस्तों, ये एक सोचने वाली बात है। अपन कोयल को सुंदर मानते हैं। You have a sweet voice, और साथ में ये भी कहा तुम एक मधुर आवाज़ रखते हो। Please sing a song for me, मेरे लिए कृपया गाना गाओ। प्लीज़ यानी कृपया, sing a song for me, मेरे लिए गाना गाओ। एक एक वर्ड का हिंदी अनुवाद बता रहा हूँ ताकि आप इजी गोइंग सीख सको। और कंप्लीट स्टोरी है जिसमें जो चीज़ आनी चाहिए वो छोड़ा नहीं गया, कुछ और एक्स्ट्रा भी नहीं, ताकि ज़्यादा बड़ी फिर याद करने में, लर्न करने में आप लोगों को दिक्कत होगी। The crow became very happy to hear his praise, का वो अपनी प्रशंसा सुन के, जिसे कहते हैं ना फूल के टोंटला होना, अति प्रसन्न हो गया। It opens his beak to sing, उसने गाने के लिए अपनी चोंच खोली। The piece of bread fell down, जो फेल डाउन में, डाउन में डी ओ डब्ल्यू है, एन मीनिंग इसमें फॉल्ट है, इसको और कंप्लीट करें प्लीज़ आप। The fox picked it up, लोमड़ी ने उसे उठाया, एंड रन अवे, और चली गई। The crow was very sad on his foolishness.
कौवा अपनी मूर्खता पर बहुत पछताया। फिर क्या होता है, लोमड़ी उसे लेके चली गई। तो इसीलिए आज किसके पास कोई टाइम है कि वो पास आए और तुम्हारी प्रशंसा करे, लेकिन अगर कोई तुम्हारे पास आ रहा है तो आपकी चापलूसी कर रहा है तो इसका मतलब ज़रूर दाल में कुछ काला है दोस्तों। इसका मोरल दो लिख सकते हो आप, कीप अवे फ्रॉम फ्लेटरी, यानी चापलूसों से दूर रहो, या ये भी हो सकता है बी अवेयर ऑफ फ्लेटर्स, चापलूसों से सावधान रहो। दोनों एक ही बात है, दोनों में से जो आपको अच्छा लगे प्लीज़ रिटर्न इट, उसे लिख सकते हो। Okay, listen this story again and again and try to understand it. साथ ही साथ लिखने का नज़रिया भी आपका यही होना चाहिए कि मुझे इसे सीखना है, ताकि मैं इसको, ये एक ऐसी स्टोरी है कि जो एट्थ नाइन्थ टेंथ तीनों क्लासों में बरोबर पुटअप की जाती है। Okay, best of luck, go ahead.